प्रियारियल ब्लॉग कैसे आप सब आई हो प्रेली कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे अपने घर में होंगे ब्यास्त भी होंगे अपने काम धाम को लेके तो आज की जो वीडियो है मॉर्निंग से लेके भी आऑनिक की रूटीन मैं आपके साथ सेयर करों कि इसे मैं वाक रहती हों कैसे क्या करते हुआ सुबह देशा ह् tameता होती हैU चज़े तो पिल तोरने के बार फूल तोर्ने से में गार मेरा तो लोग पूल तोर ले जाज़ते लिए तोड़ते हैं वहां काफी कलर के फूल है और कणेल का दो कलर का है वाइट नारंगी कलर में है और वाइट वाला ये फूल का क्या ना में मुझे नहीं पता तो मैं फूल दोने के बाद ज़ड़ू लगा लेती हूं और ज़ड़ू लगाने के बाद जो कपड़े इधर उधर रहते हैं और गैस साफ कर लेती हूं यह सब जो है साफ सफाई का काम मैं कर लेती हूं और पुछा लगाने के बाद मैं रखती हूं चाय और मम्मी मेरी रोज बरतन धूलती है सुबह में चाय सुबह में काड़ा बनता है काड़े के बाद रेटी तो में कभी कभार ही लाल चाय पीती हूँ तो लाल चाह तो पी लेती हूँ और काडा पी लेती हूं घा दो दूसरे तरफ ूध कर दिम् तो पानी घरम नहीं चटबार से पनी वीन मुट और अपने ले है movie तो फेले पी लेती हैं यहां लेकिन 18 Gary करने से पहले नहीं पीपाते हैं तो मैं बरस करके एक तर्वानी चड़ा देती हूं और काड़ा बना लेती हुआ उसके बाद चाय और पी ल के लिए के लिए पानी चाय को गरम करना क्या लाहां लंच बनाने के लाहां तो मैं यहां पर आया था मेरे वहां चावल का आता जिसको मैं डब्बे में रख रहे थी ऐसे जोले पड़ा हुआ था और जाका जाता है उसको तुकड़े वाले चावल निकलते हैं उसको मम्मी क्या करती और और जब जादे हो जाता है। फिर उसके बाद धूल के सुखाता है जहां धूल करें ुपकरद बहुत ब्हुता है देर उस दियाह जाता है दो उसके टुकड़ेवाले चावल माइब अब मंभी वोल तो धूल क Nissan किनारे ये हैं उसको ही धूल के हम लोग फटक के भेज देते हैं तो यह आटा में रख रही थी काफी टाइम से मेरे मां आटा खतम था तो मैं ही बोल रही थी क्योंकि मुझे फरेज होते हैं पीठा जिसको बहुत अच्छा रगता है बनाने का मन हो रहा था तो ममी से मैंने बोला कि सब्सक्राइब याटा तो मैं इसको पहले रख लिए और अब चाम होता है जो कपड़े जो भी स्टर जो कुछ भी मुझे दूप में डाला होता है मैं दूप हो या नहीं मैं सुबर नहाने जाओं उससे पहले दूप हो या ना हो मैं दूप में डाली देते हूं तबी साध पॉल्थीन फट गया था तो मैंने पैन में रख दिया था और दूसरा में पॉल्थीन में रखी थी तो धूप में मैं पहले डाल दूँगी और मैं जब धूप होता है तो मैं निकलना नहीं चाहती हूं क्योंकि दूप में दस बच जाते हैं फेस पे तो दस क्या बारा बच दूप से आने के बाद अगर एक मिनट के लिए भी दूप में निकल जाती हूं तो पूरा बारा बच जाता है फेस पे और लगते कितने अफनाट से हो रहा है तो मैं नहाने से पहले सब धूप वाला काम फिनिस कर लेती हूं मैं चनना डाल दूँगी बाहरी चार पाई पे तब तक हो जाता है टाइम लंच पनाने का और सुबह में मेरे माँ कोई नास्ता ने करता जो खाना होता हो बिस्किट नमकीन कुछ खा लेते लोग और कभी-कभी में चैना फ्राई कर देती हूं या फिर कुछ ऐसा बना देती हूं जब कोई बोलता है तो क्योंकि बच्चे बेशन और उसके बाद नमक एड़ करूंगी ठोड़ा सब्धनिय पाउडर राइट करूंगी मैं और नमक एक चीज का ध्याण रहा है कि नमक अगर इसमें डाली रहा है तो ग्रेवी में हिसाब से नमक डाले या फिर इसमें थोड़ा ही नमकड़े क्योंकि ये जाया तो ज कटई में फ्राइब करूंगे मुछ तो होता है जो यहां तेल मेरा फ्राइब टॉ आपकर करें पूरा दूंगी वरूल क्योंकि मैं भाट सब्सक्राइब करते हैं लगता है जैसे मुझे तेजी है लेकिन मैं कभी मतलग जल जाती हूं इसके लिए मैं बता रही हूं और यहां तेल आप लोगो को लग रहा होगा कि क्यों इतना गांस दे रहा है तो मैं बता दूँ घर पे सर्षों को पिराता है भे जीरा जीरा और धनिया पावडर डाला है है हल्दी और उसमें डाला है दो बड़े साइज के प्याज और पांत से साथ लेसन की कलियां एक इंच अद्र का टुकड़ा जो मसाला मैंने त्यार कर लिया है मिक्सि में मुझे सिलवटे पर पीछने का मन नहीं हो रहा था सुबद सुबद नहाने के बाद मनने किया मसाला प मसाले में तो मिर्ची थोड़ा सा जादे हो गया था लेकिन बहुत अच्छा लग रहा था और पापा मेरे नहीं थे पापा दादी के वहां थे तो पापा रहते तो थोड़ा मिर्ची बचा के डालते क्योंकि पापा मेरे तीखा नहीं खाते हैं और मैं और मम्मी मेरी तीख ऊछें बुक्त्राइब नमक, क्योंकि मैं ढूत की क्याया नमक है तो थोड़ा सा नमक में डालूंगे आधा टेबल स्पून और इसको अच्छे से भूलनुगी ढ़के हमको लग रहा है कि तीन से चार मिट इसको मेडियम टू लो फ्लेम पे इसको भूलने ना है और भूलने के बार हम इसमें से जब देखेंगे कि तेल छोड़ने लगा हमारा मसाला तब इसमें थोड़ा सा पानी आड़ करेंगे तो यहां देख सकते हैं कि टेल छोड़ दिया है मसाला पूरा ओल छोड़ दिया है तो इसके बाद जिस मिक्सी के जार में हमने मसाला पीसा हुआ था उसी मिक्सी के जार को धुल के थोड़ा सा पानी इसमें आड़ करें तो यहां एक मेट मैंने ऊसमाम सले को पका लिया जो मिक्षी में पानी डालके मैं यहां दाल ऑने के बाद फिर से अप इसको पालें तो यहां और मुस्ट मेरा ग्रेवी जो है त्यार हो गया कोफते में नमक भीने मसाला भीने तब तक ग्रेवी ठीक हो जाए तो यह मैं जो कोफते बना के रखी थी और अच्छे से इसको पकाऊंगी एक चीज का धियान रखने आपको कि बहुत इसको ग्रेवी को बहुत गाड़ाने करना है चुकि जब बन जाता है तो यह सारा पानी क कोफता एपजॉब कर लेता है तो थीक बहुत गाड़ा मतलब ग्रेवी बसता ही नहीं है इसके हिसाब से मतलब की मीडियम पानी पे ही हमको कोफता डाल लेना है और इसको छोड़ देना है दो मिनट के लिए और इसके बाद मैं इसमें डालने के थी और मैं इसको फ्लेम को बन कर दूंगी और फिर हम इसको चावल रोटी परा थे कैसे भी सर्व कर सकते हैं बहुत अच्छा लगता है तो ऐसे मैंने बना लिया था दो पहर का लंच और मैं लंच बनाने के बाद सो गई थी उतने के बाद मैंने सामकर वीडियो शेयर किया आप लोगों के साथ और अ इसके लिए आगी छट पे और छट पे हम और भाई बैठे हुए थे तो सुचा है पहने कि आज जो आज का जो वीडियो उसका एंट कर देते हैं और आज मैंने लगाया डार कलर का आजल आप लोग देख सकते हैं और इसलिए लिए क्योंकि कई लोग बोलते हैं कि आप काज रखते हैं कि काजल लगा के वीडे बनायां करो काजल आप यह अच्यों रहता है तो मैं बताद roadmap काजल लगाती हूं गर्मी में भाट प्रॉ Publish का घ्र शौत करून यह बहत कम लगा के वीडियो गनाती हूं चाहिए आज की वीडियो चीर आप लोगों करने होता है कि क्यूंसे युद्ग कि आज आपके साथ एक रिव्यू एक प्रोड़क्ट का रिव्यू जो कि मैं कुछ टाइम से ट्राइ कर रही हूं और बहुत ही वेनिफेस्यल मुझे लगा तो मुझे लगा कि आप लोग के साथ जरूर सेयर करना चाहिए उस प्रोड़क्ट को तो मैं यहां पर उसको सेयर मैंने इसको परपल से मंगा हुआ था और डेर अपते से मैं दो दिन पर इसको ट्राइब कर रही हूं यहां कि खतम होने वाला है थोड़ा सा बच्चा हुआ है और इसमें हवा बहुत जादे लग रहा था मुझे प्रोड़क्ट थोड़ा कमदा लेकिन पैसे के साब से पैस सब्सक्राइब कर सकते हैं 50 ग्राम इस पर लिखा हुआ है इसका क्वांटिटी है और इसमें बता दू मैं तो इसमें बहुत सारे चीज मिला गया है जैसे कि इसमें मिला गया है मुलतानी मिट्टी पाउडर गेरू पाउडर यशाद भास्म टमैटो जूस पाइनेपल जू कर लिया है और मैं दिखाती हुए किस कलर का है तो एक कुछ रेडियस कलर में आता है इस कलर में आता है रेडियस कलर में और इसका महक उतना अच्छा मुझे ने लगा क्योंकि यह बहुत फूरूट का है मतलब कुछ लाइट कलर लाइट जो जिन लोगों को बहुत प्रोड अगर कोई सस्ता फेस पैक आप लेना चाहते हैं तो इस फेस पैक को आप जरूर यूज़ करें और इस पर लगाने के बाद कुछ ऐसे हो जाता है बहुत जल्दी सूख जाता है और इसको लगा के बीच से 15 से 20 मिट इसको रखना होता है इसके बाद हमको ठंडे पानी से वास क प्रशच करते हैं तो यह वीडियो आज की थी और मैं ऐसे ही डेली काम दाम में लगी रहती हुँ मेरे घर पे काम होता है कुछ ने कुछ जो घर काम होता है मैं करती हूं बैकास का वीडियो ब्लॉग जो भी कहते हैं तो वीडियो अच्छा लगा हो और वीडियो आच्छा लगा होगा और इस लाइक कामेट शेयर कर दें चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दें पहले का अपने तक के लिए बाब यू झीउओ सून बाई